हैलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल Cook Veg Food में स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए बहुत ही हेल्दी और टेस्टी हलवे की रेसिपी। हो सकता है आपने कभी अपने बचपन में ये हलवा खाया होगा, क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होता है। आपकी दादी नानी ने ज़रूर बना करके खिलाया होगा, पर आज की भागदौड़ की ज़िंदगी में ये पुरानी डिश गायब होती जा रही है। तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए ऐसी ही swadist recipe गेहूं के दूध के हलवे की। और यकीन मानिए ये हलवा बहुत ही हेल्दी और प्रोटीन से भरपूर है। तो वीडियो को स्किप किए बिना पूरा ज़रूर देखिएगा, तभी आप इसको सही तरीके से बना पाएंगे। तो चलिए बनाते हैं गेहूं के दूध का हलवा। तो इसको आज हम बहुत ही इजी तरीके से बनाने वाले हैं। जब गेहूं को भिगो करके पीसना होता है तो काफ़ी समय लगता है। यहाँ पर हम गुथे हुए आटे से बनाएंगे। तो एक कप गेहूं के आटे को हमने गूंथ करके पहले रख लिया है। अब इसको हम ट्रांसफ़र करेंगे बड़े बर्तन में। यदि आपके पास पहले से आटा है तो आप वो भी ले सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे 500 से 600 एम एल पानी, जिससे कि आटा अच्छे से डूब जाए। और इसको हमें भिगो कर रखना है करीब एक से दो घंटे के लिए। यदि समय ज़्यादा है तो आप दो से चार घंटे भी रख सकते हैं। यहाँ पर हम करीब इसको दो घंटे के लिए रख देंगे इसी तरह से कवर करके, जिससे कि अच्छे से फूल जाए। आटा फूलने के बाद ही दूध अच्छे से निकलेगा। तो यहाँ पर दो घंटे हो गए हैं। ये देखिए आटा अच्छे से फूल गया है। इस तरह से फूलना चाहिए आटा, तभी दूध अच्छे से निकलेगा। अब हाथों को साफ करके इस तरह से इसको हम मसल मसल के इसका पूरा दूध निकाल लेंगे और ग्लूटेन को अलग कर लेंगे। ये देखिए, वैसे तो इस हलवे को बनाने का प्रोसीजर काफ़ी लंबा है। पहले गेहूं को आठ से दस घंटे के लिए भिगोया जाता है, फिर उसके बाद पीसा जाता है, तब दूध निकालते हैं। पर यह प्रोसीजर बहुत ही ईजी है। ये देखिए, इस तरह से हम ग्लूटेन को निकाल लेंगे। इसको कलेक्ट करेंगे कटोरी में, इस तरह से निकलेगा। अब इस दूध को हमें क्या करना है, छानना है। तो इस तरह से बारीक छन्नी लेंगे या फिर कोई कपड़ा ले लेंगे मलमल का, उससे आप छान सकते हैं। तो यहाँ पर हम पूरा दूध इस तरह से छान लेंगे, जिससे कि इसमें जो चोकर है वो सब निकल जाए अच्छे से। इसमें हमें बिल्कुल भी ग्लूटेन नहीं रहने देना है। तो इस तरह से इसको हम छान लेंगे, जिससे कि इसमें बिल्कुल भी कण ना रहे। ये देखिए, पूरा ग्लूटेन इस तरह से हम निकाल लेंगे छान करके। जो पहले निकाला था वो भी इस तरह से हम डाल देंगे, जिससे कि इसका जो दूध है वो निकल जाए अच्छे से। इसको हम दबा दबा करके निकाल लेंगे। अभी भी इसमें काफ़ी दूध है। ये वीडियो थोड़ा सा लंबा ज़रूर होगा, क्योंकि इसको हम सही तरीके से आपको बताएंगे कि कैसे बनाएंगे हम। अभी इसको हम साइड में रखते हैं और 100 एम एल पानी और इसमें हम डाल करके ग्लूटेन को अच्छे से धो लेंगे, जिससे कि पूरा दूध निकल आए। ये देखिए इस तरह से, और इसको भी हम अच्छे से छान लेंगे। इसको बढ़िया से हमें छान लेना है। और ये देखिए पूरा ग्लूटेन हमारा बाहर निकल आया है, एकदम अलग हो गया है दूध से। अब इसको एक कटोरी में हम रख लेंगे। आप चाहें तो इसको आटे में गूंद करके रोटियां बना सकते हैं। बहुत ही हेल्दी होती हैं, प्रोटीन से भरपूर होती हैं। यदि आपको पाचन संबंधी कोई समस्या हो तो आप बिल्कुल भी इसका यूज़ ना करें। अभी इसको हम रखते हैं साइड में। तो यहाँ पर हमारा आटे का दूध बन करके तैयार हो गया है। ये देखिए एकदम परफेक्ट दूध बना है। अब इसको हम एक बर्तन से नाप लेते हैं। आप चाहें गिलास, कटोरी, किसी भी बर्तन से नाप सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास 500 एम एल का गिलास था, तो इससे हमने नाप लिया है। यहाँ पर हमने 500 एम एल दूध ले लिया है और जो एक्स्ट्रा था 100 एम एल, ये भी हम इसी में मिक्स कर देंगे। यानी टोटल हमारा 600 एम एल दूध हो गया है ये।
तो 600 सौ एमएल हमारा गेहूँ का दूध तैयार हुआ है और इसमें एक तिहाई हम मिलाएंगे नॉर्मल दूध, यानी कि भैंस या गाय का जो भी आपके पास अवेलेबल हो। यहाँ पर हमने 200 सौ एमएल दूध ले लिया है। ये हमने पैकेट वाला दूध यहाँ पर लिया है। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो चलिए अब बनाते हैं इससे हम हलवा। यहाँ पर हमने देसी घी लिया है, तो दो टेबल स्पून यहाँ पर हम देसी घी ले लेंगे और इसमें हम डाल देंगे दो हरी इलायची। आप चाहें तो घी की मात्रा कम भी कर सकते हैं। अब इसमें हम दूध को डाल देंगे। पूरा दूध हम एक बार में डाल देंगे और यहाँ पर हमने गैस के फ्लेम को एकदम स्लो रखा हुआ है। स्लो फ्लेम पर ही इसको हम डालेंगे और लास्ट में जो ये गाढ़ा रह गया ना, इसको हम नहीं डालेंगे, इसको हटा देंगे। फ्लेम को हम शुरू में तेज़ नहीं करेंगे, वरना ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा हो जाएगा और अच्छे से पक नहीं पाएगा। तो इसको हमें पकाने में कम से कम 10 से 15 मिनट लगेगा। तो स्लो फ्लेम पर इसी तरह से लगातार चलाते हुए इसको अच्छे से पका लेंगे। धीमे धीमे से गाढ़ा होने देंगे, तभी अच्छे से पकेगा और इसका टेस्ट उभर के आएगा। ये देखिए हल्का हल्का से गाढ़ा होने लगा है। बस इसी तरह से लगातार चलाते हुए हम इसको पकाएंगे। ये बहुत ही हेल्दी और tasty halwa है। जो ग्लूटेन फ्री खाना खाते हैं ना, तो उनके लिए तो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है ये। ये देखिए धीमे धीमे कितना गाढ़ा होने लगा है ये। बस इसी तरह से इसको हम पकाएंगे, बिल्कुल भी जल्दीबाजी नहीं करेंगे। धीरे धीरे इसी तरह चलाते हुए पकाएंगे और आप देखेंगे थोड़े थोड़े समय में ये गाढ़ा होता जाएगा। ये जल्दी गाढ़ा ना हो, इसीलिए इसमें हमने नॉर्मल दूध मिलाया है, तभी ये अच्छे से पक पाएगा खुल करके। ये देखिए बढ़िया से इसको हम मिक्स करते जाएंगे, साइड साइड में जो लगेगा इससे गाढ़ा होगा। और ये देखिए इसकी स्टेज पकने की आ गई है। जब इसमें से इस तरह से बबल उठने लग जाए तब समझ जाइएगा कि ये पकने की स्टेज में आ गया है। तो यहाँ पर हम गैस के फ्लेम को मीडियम करेंगे और यहाँ पर हम मिला देंगे आधा कप चीनी। यहाँ पर हमने इसको नॉर्मल मीठा रखा है। यदि आप मीठा ज़्यादा खाते हैं तो थ्री फोर्थ कप चीनी यहाँ पर ले सकते हैं। बबल उठने की स्टेज पर ही इसमें हम चीनी मिलाएंगे, ना ही पहले ना ही बाद में, जिससे कि अच्छे से पक सके। अब यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और लगातार चलाते हुए इसी तरह से पकाएंगे जब तक ये थोड़ा गाढ़ा ना हो जाए और अच्छे से ये पक ना जाए। तो इसी तरह से हम मिक्स करते जाएंगे इसको साइड से हटा करके। आप यकीन नहीं मानेंगे, इस हलवे को करीब आज हमने 20 साल बाद बनाया है और एकदम परफेक्ट हलवा बन करके तैयार हुआ है। ये देखिए इस तरह से इसमें बबल उठने चाहिए, अच्छे से पकना चाहिए ये। और इस हलवे को बिल्कुल नानी दादी के तरीके से बना करके तैयार किया है। ये देखिए बढ़िया से ये पक रहा है, थोड़ा थोड़ा ये गाढ़ा हो रहा है, धीरे धीरे ये जेली के फॉर्म में आने लग जाएगा। आप चाहें तो इससे बर्फ़ी भी बना सकते हैं, बस उसमें आप दूध बिल्कुल भी ना मिलाएं। इसी तरह से सिर्फ गेहूं के दूध को ही पकाएं। और ये देखिए बढ़िया से पक गया है, अच्छे से ये गाढ़ा भी हो गया है। बस इसी स्टेज पर हम मिलाएंगे इसमें एक सीक्रेट चीज़, काली मिर्च। यहाँ पर हमने आठ से दस काली मिर्च को कूट करके मिलाया है। यही इसका एक सीक्रेट है जिससे ये हलवा बहुत ही टेस्टी बनता है। इसको ज़रूर मिलाएं, बिल्कुल भी स्किप ना करें। इसको कूट करके हम इसी स्टेज पर मिलाएंगे। काली मिर्च को हम पहले नहीं मिलाएंगे, ना ही बाद में मिलाएंगे। इसी स्टेज पर इसको मिलाएंगे जिससे कि ये बिल्कुल तीखा नहीं होगा और हलवा मीठा रहेगा और खाने में हल्का सा जबान पर तीखा लगेगा।
इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और ये देखिए बढ़िया से पक रहा है। इसी तरह से इसको हमें पका पका करके गाढ़ा करना है। ये देखिए कितना गाढ़ा हो गया है। जिस तरह से जेली बनाते हैं ना, उसी फॉर्म में आने लगेगा ये। आपको ये वीडियो थोड़ा सा लंबा ज़रूर लग रहा होगा, लेकिन पूरा प्रोसीजर दिखाए बिना आप इसको परफेक्ट नहीं बना पाएंगे, तो इसको पूरा ज़रूर देखिएगा। और ये देखिए इस तरह से इसको हमें पकाना है। अच्छे से ये पक जाएगा, उसके बाद इसमें हम ड्राई फ्रूट मिलाएंगे। तो ये देखिए कितना गाढ़ा हो गया है। बस इसी तरह से इसको हमें गाढ़ा होने देना है। गैस की फ्लेम को यहाँ पर हम स्लो रखेंगे और इसमें अब हम मिलाएंगे ड्राई फ्रूट। तो आप यहाँ पर अपने पसंद के अनुसार ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। यहाँ पर हमने थोड़ी सी चिरौंजी, किशमिश, थोड़े से काजू और थोड़े से बादाम लिए हैं। और इसको इसी तरह से मिलाएंगे, इनको क्रंची नहीं करेंगे, जिससे कि ये हल्के से सॉफ्ट हो जाएं पक करके, तभी इनका टेस्ट और अच्छा लगेगा। और इस हलवे का जो टेस्ट लगेगा आपको एकदम ऐसा लगेगा जैसे कि चावल की खीर को ठंडा करके आप खा रहे हो। बहुत ही टेस्टी लगेगा ये, एकदम यमी। बच्चों को ये बहुत पसंद आएगा, ज़रूर बना करके खिलाइएगा ये। बच्चों के लिए तो बहुत ही हेल्दी होता है ये। ये देखिए कितने अच्छे से पक रहा है। अब हम गैस की फ्लेम को यहाँ पर कर देंगे ऑफ और इसको हमें ठंडा होने देना है। तो इसको हमें 10 से 15 मिनट अच्छे से ठंडा होने देना है, जब तक ये थोड़ा सा गाढ़ा ना हो जाए। ठंडा होने के बाद ये गाढ़ा हो जाएगा। तो इसी स्टेज पर इसको हम छोड़ देंगे और इसको हम हाफ कवर करेंगे, जिससे कि इसकी स्टीम साइड से निकलती रहे और बीच-बीच में चलाते हुए इसको थोड़ा सा हम ठंडा कर लेंगे। और ये देखिए 10 से 15 मिनट के बाद इसका टेक्सचर ये हो गया है, एकदम परफेक्ट हलवा बन करके तैयार हो गया है। अब चलिए चलते हैं, इसको सर्व करेंगे। और आप देख सकते हैं इसकी फॉर्म कैसी है, एकदम जेली के जैसी है, एकदम परफेक्ट हलवा बना है। ज़रूर बना करके देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। यदि आपने अपने बचपन में ये हलवा खाया होगा तो आपको ज़रूर इसका टेस्ट याद आएगा, बहुत ही बढ़िया लगेगा, यमी लगेगा एकदम। तो आज के समय में बच्चों को ज़रूर इसको बना करके खिलाइए, बहुत ही हेल्दी और प्रोटीन से भरपूर है ये हलवा। तो आपको हमारे ये हेल्दी और ग्लूटेन फ्री हलवे की रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए thank you.